प्रदेश सरकार परवतिय शेत्रों में बहदर स्वास्त सुविधा देने का दावा कर रही है लेकिन जमीनी इस्तर पर सरकार के दावे खोकले साबित हो रहे हैं सरकार ने परवत्य जिलों में अस्पताल तो खोल दिये हैं लेकिन अनस्पतालों में डॉक्टरों की भारी कमी है जिसके चलती ये अस्पताल मरीजों के लिए रेफर सेंटर बन चुके है दरसल हम बात कर रहे हैं अलमोडा जिले में स्थित मेडिकल कॉलेज की जब जिले में मेडिकल कॉलेज खुला तो लोगों में एकास चगी थी कि आब इलाज के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा लेकिन कौन जानता था कि फिर भी इलाज के लिए शहरी अस्पतालों कर रुख करना पड़ेगा मेडिकल कॉलेज खुलने पर सरकार ने भी अपनी खुब पीट थपत पाई लेकिन आज अस्पताल स्टाफ और डॉक्टरों की कमी से चूज रहा है अलमोडा मेडिकल कॉलेज में डॉक्टरों और विशेशक्य डॉक्टरों की कमी के कारण जहां मेडिकल कॉलेज से MBBS के छात्रों को नुक्सान हो रहा है वहीं उपचार के लिए आ रहे मरीजों को भी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य खिमाने तो उनके अनुसार फैकल्टी के चिकित सकों में कमी है और शीगर ही ये पत्रजित होंगे जोइनिंग के आदेश दे दिये गए हैं तो एक तो नौ डॉक्टर जो है ये वहां से हमें मिल जाएंगे एक अपते के अंदर जो है उन लोगोंने जोइन करना है यहां पर दूसरा अभी जो है पूरे स्टेट में जो है एसेशन्ट वाफसर के जो है रेगलर करती हुई है और जल्दी ही जो है वो लोग भी जो है जोइन करेंगे तो धीरे जो है जो फैकल्टी की थोड़ा बहुत जो कमी है वो कम्प्रीड हो जाएगी तो अगर वो लोग से जोइन कर लेते हैं तो यहां कुमाओं की जनता के लिए एक के हित्म होगा और फिर जो चीज़ें हम नह इसे जूज रहा है शहरी शेत्रों में स्थित जादातर सरकारी अस्पतालों की हालत भी कुछ ऐसी है सवाल आज भी वही है क्या सिर्फ वोड बैंक की राजनीती के लिए अस्पताल खोले जा रहे हैं पंजाब केसरी टीवी के लिए अलमोडा से निर्मल उप्रेति की रिपोर्ट चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद